फतेहपूर सुजानपूर गाउं में निग्रानी समिती की बैठक हुई संपन्न COVID जाज्ट दवा वित्रण सफाई एवं सेनेटाइजेशन अभ्यान गतिमान जनपत्स तरिय ब्रेहत सफाय अभ्यान वा निग्रानी समिती सक्रिय करण प्रक्रिया के अंतरगत सुजानपूर में सेक्ट अधिकारी द्वारा निग्रानी समिती की बैठक का आयोजन ग्राम निग्रानी समिती की अध्यक्ष्व प्रधान हिमलता पटेल की अध्यक्षता में गाउं की स्थिती संतोष्चनक देखकर सेक्ट अधिकारी हुए प्रभावित समिती का किया उत्साहवर्धन एवं कोविद बचाव कार्यों हितु आगे के दिये निर्देश निग्रानी समिती की बैठक में ज्यादा से ज्यादा जाँच कराने प्तीका करन लगवाने वह गाउं की स्थिता पर जोर दिया ग्लोक बहुआ के सुजानपूर गाओं में शनिवार को ग्राम निग्रानी समिती की बैठक का आयोजन सेक्ट अधिकारी श्री समीर बाबू की मौझूरगी में हुआ जिसमें प्रमुक रूप से ग्राम निग्रानी समिती की अध्यक्ष वप्रधान हिमलता पतेल। लेक पाल आशा बहु वह अन्य सक्रिय सदस्य सम्मिलित रहे बैठक का प्रमुक विशे कोविद सुरक्षा वह ग्राम स्वच्छता रहा सेक्ट अधिकारी ने कोविद बचाव कारियों हेतु समिती द्वारा किये जा रहे अब तक के कारियों की समीक्षा की जिसमें ग्यात हुआ की ग्राम ने निरंतर कोविद जाच्व दवा वित्रन का कार्य किया जा रहा है वह 45 वर्ष के उपर के लोगों का टीका करण भी प्रगती पर है यह देखकर सेक्ट अधिकारी समिती के कार्यों से प्रभावित हुए एवं ग्राम प्रधान वह उनकी समि पर भी विशेश ध्यान दिया जाए राम निग्रानी समिती की अगली बैठक एक सप्ताह बाद पुनहा आयोजित होने पर रिपोर्ट प्रेशित की जाए वह इस कार्य में होने वाली समस्याओं को भी उजागर किया जाए जिनका ततपर्ता से समाधान किया जाएगा समिती पुनर्ता ततपर है इस दौरान प्रधान हिमलता पटेल के साथ लेकपाल ग्यानेंद्र आशा बहु रश्मी वा प्रेमकुमारी आंगनबाडी कमला सफाय कर्मी कुम्भकरन वा अन्य लोग मौजूद रहे आज हमारे गाउं फुजानपृ में छेत्रिय नोडल अभिकारी की मौजूदगी में ग्राम निगरानी समित की बैठक बुलाई गई उनके निर्देशा अनुसार सफाई के बारे में तो कुरोना के ठीका और जाच के बारे में